Hello YouTube family, good morning. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Anamika lifestyle blog में। और पिछले ब्लॉग की विनर थी डिम्पल जी, उन्होंने कमेंट किया था कि अभी उनकी बहन की हार्ट सर्जरी हुई है, तो उन्होंने बोला था दीदी आप सभी लोग प्रार्थना करिएगा कि मेरी बहन जल्दी से ठीक हो जाए। तो मैं भगवान से दुआ करूँगी, क्योंकि अभी ये जो दीपावली का टाइम है ना, सभी के लिए खुशी का माहौल है, हर किसी के घर में खुशियाँ भरी हुई है। और इस टाइम में जब ऐसा किसी के साथ होना तो बुरा तो लगता है। तो चलिए यहाँ पे लग गई हूँ मैं अपने कामों में। और इससे एक दिन पहले का ब्लॉग मैंने नहीं बनाया था, आपने पिछला ब्लॉग देखा होगा। उसके बाद ना एक दिन मैंने ब्लॉग नहीं शूट करा था, क्योंकि उस दिन बहुत सारा काम था। जैसे मैंने दो रूम तो साफ़ किया था तो आप लोगों को दिखाया ही था, बाकी बच गया था मेरा हॉल, किचन, बाहर का बरामदा और एक छोटा वाला रूम। तो वो सारा सब कुछ मुझे एक दिन में निपटाना था। तबीयत भी ठीक नहीं चल रही है, आप लोगों को मैंने बताया ही है। और ढेर सारे कपड़े भी इकट्ठे हो गए थे। किचन की सफाई करने में थोड़ा ज़्यादा ही टाइम चल जाता है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि चलो एक दिन का टाइम है, वीडियो आज शूट नहीं करूँगी, नहीं तो फिर ना बहुत ज़्यादा मतलब टाइम जो है चला जाएगा, काम भी नहीं हो पाएगा। वीडियो शूट करने के चक्कर में ज़्यादा टाइम तो होता ही है। नॉर्मली अगर आप काम सिर्फ कर रहे हैं ना, तो आप एक घंटे में जितना काम कर रहे हैं ना, अगर वीडियो आप शूट करने लगते हैं तो आपको डेढ़ घंटे तो लग ही जाने हैं। तो मैं ये सारे कपड़े कल ही धोई थी और जितना साफ़ सफाई है ना मायके वाले घर की सब चीज़ हो चुकी है। आज मुझे निकलना है ससुराल के लिए और सुबह से उठ के मैं भी कामों में लगी हूँ, मम्मी भी लगी थी। तो मैं सोच रही थी जितना काम निपटा सकूँ निपटा दूँ। तो ये सारे कपड़े ना कल मैंने धो के डाले थे, सूख गए थे, तो मैं ना सारे कपड़ों को मोड़ के और रख दूँगी। अभी मुझे बैग भी पैक करना है और टाइम जो है ग्यारह बज चुका है। मम्मी सुबह में ब्लाउज़ सिल रही थी मेरा, तो उसने थोड़ा बहुत काम किया और फिर उसके बाद मैं लगी हुई थी और फिर मम्मी को ब्लाउज़ भी सिलना था। तो फिर वही ना मम्मी को लेट भी हो गया, नहीं कर पाई, मतलब सिलाई तो कर दी पर जो होता है ना हेम करना, हुक वगैरह लगाना, तो नहीं हो पाया, तो वो वाला भी मुझे अभी करना है। तो मैं इधर लगी हुई थी जल्दी जल्दी से सब चीज़ें अपना मतलब बैग पैक करने के लिए और जितना सारा काम था सब करने के लिए। मैंने सारा साफ़ सफाई तो कर दिया था, बस खाली जो एक पूजा वाला होता है ना जहाँ पे मंदिर मेरा है, वो मैंने ठीक से नहीं कर पाया था क्योंकि जगह चेंज करना था। तो सुबह में मैंने वो काम किया और उसके बाद फिर मैं इधर लग गई थी। तो सारा कुछ काम जो है हो गया है।
और कल ही मैंने ना घर को पूरा धो दिया है, अब दीपावली के दिन मम्मी धोएगी अच्छे से। और फिर जितने कपड़े वगैरह थे सब चीज़ हो चुका है। अब मैं पैक कर रही हूँ अपना बैग। उसके बाद ना नहा भी ली हूँ मैं। ये वाली नाइटी मेरे में सूट नहीं कर रही, पर फिर मैंने सोचा ना अपने कपड़े पहनूंगी तो फिर गंदा होगा, इसीलिए मैंने मम्मी का ही नाइटी पहन लिया था। और फिर इधर मैं अपने बैग को लगा मतलब सेट कर ले रही हूँ। जो जो चीज़ें लेके जानी है वो सारा मैं बैग में रखूँगी और जो नहीं लेके जाना है वो मैं यहाँ पे अपना ट्रॉली में डाल के और फिर रख दूँगी तक, क्योंकि फिर तो आना ही है, पाँच छः दिन में तो आ ही जाना है। तो फिर ना यहाँ वहाँ करने में चीज़ें इधर उधर हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने मम्मी का नाइटी पहना था ना, तो इसको लग रहा था ना जो गाय का बछड़ा है उसको लग रहा था कि ये मम्मी है, इसीलिए बार बार मेरे पास आके और ना मेरे साथ खेलने की कोशिश कर रहा था। और मैं लगी हुई थी यहाँ पे जल्दी जल्दी सारे काम निपटाने में, क्योंकि भाई जो था बोल के गया था कि तुम दो बजे तक रेडी रहना, आ कर के और सीधा तुमको ले जाके पहुँचा करके और फिर वापस आऊँगा, क्योंकि उसका पार्सल वाला काम रहता है, मीशो में है, तो उसमें उसको अभी ना थोड़ा टाइम ज़्यादा जाता है ना। अभी पता है ना आप लोगों को सेल चलता है तो कितना ज़्यादा बिजी हो जाते हैं डिलीवरी बॉय जो रहते हैं वो सारे। तो यहाँ पे मैं अभी अपना बैग पैक कर रही हूँ, जितना कुछ लेके जाना है सबने मैं सबको मैंने इधर निकाल के रख लिया है। अब सबको मैं मोड़ के और जितना सब चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें रहती हैं ध्यान से रखना पड़ता है कुहू के लिए ज़्यादातर। मेरे चीज़ें अगर ना भी जाएँ तो कोई बात नहीं, लेकिन बच्चे का चीज़ छूट जाए तो फिर दिक्कत होता है। तो यहाँ पे सारा बैग वगैरह पैक कर लिया है मैंने और कुहू को भी नहला दिया, खुद भी नहा ली हूँ। और जो पूजा वाला था ना, मतलब जो मंदिर था उसको भी सेट कर दिया है, बर्तन धो दिए, झाड़ू कर दिया, कपड़े वगैरह सारा धुले हुए। मतलब आज के लिए मम्मी का कोई काम नहीं बचा हुआ है। शाम को आएगी तो सिर्फ खाना ही बनाना होगा मम्मी को। उसके बाद इधर मैं लग गई थी अपना ब्लाउज़ में हेम करने के लिए और हुक्स हुक्स जो था ना वो भी लगाना था। टाइम ज़्यादा हो रहा था और हड़बड़ी इतनी थी ना कि बस फटाफट से किसी तरह से कर लूँ, क्योंकि उसको भी टाइम नहीं है ना, आएगा मुझे छोड़ेगा और फिर वापस उसे आना भी था। तो यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी से लगी हुई थी करने के लिए। और मेरा रूम में लाइट थोड़ा कम आता है, मैंने बताया है ना आप लोगों को, इस वजह से वीडियो उतना क्लियर नहीं आ पा रहा होगा। और अभी मैं वीडियो की क्वालिटी भी नहीं दे पा रही हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे हूँ, वहाँ पे रहती थी ना तो वाईफाई से जितना डाटा चाहिए होता है ले लो, लेकिन यहाँ पे ना सोच समझ के करना पड़ रहा है इस वजह से। तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा मैनेज कीजिए और सारे वीडियो को मेरे सपोर्ट करिए। अभी यहाँ पर अभी मैं रेडी वगैरह होकर के बड़ी जल्दी में थी तो हड़बड़ी में मैं निकल गई हूँ। ये वाला साड़ी ना मम्मी का साड़ी है, मैंने मम्मी को अपना वाला साड़ी एक दे दिया और मैंने बोला मम्मी ये वाला दे दो, क्योंकि बहुत ही ना हल्का सा है, पहन के इधर उधर जाने में बहुत ही आराम लग रहा था।
तो मैं यहाँ पे हो गई हूँ रेडी और कुहू ना देखी कि मेरा फ़ोन किसी और के पास है, रिकॉर्ड कर रही थी मेरी चाची की बेटी, बस उससे मांगने के लिए दौड़ने लगी उसके पास, इसलिए ना कैमरा ज़्यादा हिल रहा था यहाँ पे और हवा बहुत ज़्यादा तेज़ चल रही थी। मौसम हालांकि साफ़ था। तो फिर हुआ वही वही भाई जो है नहीं आ पाया क्योंकि उसको टाइम नहीं मिल पाया। और ये छोटा वाला है, इसकी तबीयत ख़राब है, चेहरा भी देख के अभी आप लोगों को लग रहा होगा। तो फिर इसी को लेके निकलना पड़ा, दवा इसने खाया और मुझे लेकर के, और अब निकल चुका है। रास्ते में ना जाते जाते मतलब इतनी तेज़ बारिश होने लगी थी ना, हम लोग घर से निकले थे ना तो मतलब ससुराल जाने में मुझे लगता है कि बीस मिनट लगता है और पंद्रह मिनट बाद बारिश इतनी तेज़ हो गई थी। आप लोग को आगे मैं दिखाऊंगी कि बीच में ही ना फिर हम लोगों को रुकना पड़ा था। तो यहाँ पे देखिए ये है हमारे गांव का नदी, जो कि मेरे गांव और मेरे ससुराल के मतलब बीच में पड़ता है। ये बड़ा नदी है, इसको अमानत बोलते हैं। अगले साल इसमें थोड़ा सा भी पानी नहीं था, अभी तो इतना पानी है तो छठ पूजा के लिए ठीक है। इसी में हम लोग आते हैं छठ पूजा करने के लिए और इस साइड नहीं आते, मेरे घर साइड जो है ना उस साइड जाते हैं, बहुत भीड़ लगती है। तो छठ पूजा टाइम तो आप लोग को दिखाऊंगी ही। फ़िलहाल आप लोग गांव का व्यू देखिए कितना अच्छा लगता है ना, रोड के दोनों साइड हरियाली हरियाली दिखती है। तो बस बारिश हो रही थी बहुत ज़्यादा और हम लोग यहाँ पे थोड़ा देर के लिए रुके हुए थे, भीगने भी लगे थे। मैं तो सोची कि चलो मैं भीग जाऊँ, लेकिन भाई को फीवर था तो मैंने सोचा नहीं, अगर वो भीग जाएगा तो उसको ज़्यादा फिर तबीयत ख़राब हो जाने का डर है। बहुत सारे लोग देखिए इस तरह से बैठे हुए थे रुक रुक के, क्योंकि बारिश इधर ना बहुत देर से हो रही थी। हमारे यहाँ तो मौसम था साफ़ था मायके की तरफ, लेकिन इधर में ना ज़्यादा ही मतलब बारिश जो है हो रही थी, तो इस वजह से हमें यहाँ रुकना पड़ा। दस पंद्रह मिनट रुकने के बाद भी बारिश जो है नहीं रुकी, थोड़ी बहुत रुकी थी। तो फिर हम लोग सोचे कि नहीं, बहुत ज़्यादा अगर कहीं फिर ज़्यादा हो जाएगा तो और भी ज़्यादा दिक्कतें हो जाएंगी। तो यहाँ से फिर ना हम लोग अभी निकल गए और किसी तरह से मतलब आंचल से मैंने अपने सिर को ढका और कुहू ने ना मतलब अपने चेहरे को छुपा लिया था मेरे, क्योंकि आंखों में उसके पड़ रहा था पानी ना, तो मेरे आंचल से उसने अपने आँख को ना ढक करके और रखा हुआ था। अभी यहाँ से जा रही हूँ ना, मायके की भी साफ़ सफाई जो है कर ली है, लेकिन अभी ससुराल का बाकी है। बाकी तो मम्मी ने कर दिया है, मम्मी जी बोली थी कि सारा कुछ हो गया है, मतलब वो बाकी सारा रूम का, बस एक मेरा ही रूम है जो बचा हुआ है। तो एक दो दिन दीपावली का जो है टाइम बचा हुआ था, तो मैंने सोचा चलो एक दो दिन में तो आराम से कर ही लूँगी। और घर आने के बाद फिर मम्मी गई थी कुछ काम से बाहर, तो अभी मैं और कुहू थे और मेरा जो है रूम खुल नहीं रहा था, ताला जो है ना मतलब उसमें जंग लग गया है, तो बहुत कोशिश की मैंने, नहीं खुला। और कुहू बहुत रो रही थी कि मम्मी मुझे दादी के घर नहीं आना, नहीं आना, क्यों आ गई। तो इसको बहलाने के लिए मैं छत पे लेकर के आ गई थी कि चलो मैं छत पे लेकर चलती हूँ, लौकी दिखाती हूँ तुम्हें। तो ये यहाँ पे ना मैं इसको लेकर के आई कि थोड़ा सा इसका मन जो है अलग तरह से हो जाएगा तो फिर नीचे मैं लेके जाऊँगी, क्योंकि मुश्किल है अभी ताला खोलना। ताला खोलूँगी तभी साड़ी वगैरह चेंज करूँगी, क्योंकि मैं वहाँ से कपड़े अपने नहीं लेकर के आई, यहाँ पे ही मैंने छोड़ दिया था एक दो कपड़े, तो इसीलिए मैं लेकर के अपने कपड़े आई नहीं हूँ।
और मेरे ही रूम में मेरा कपड़ा जो है वो बंद है, तो अभी ताला देखते हैं क्या होता है, खुलता है या फिर तोड़ना पड़ता है, क्योंकि बहुत पुराना हो गया है और बरसात के टाइम में ना उसी पे पानी भी पड़ता है, इस वजह से उसमें जंग लग गए हैं। तो यहाँ पे मेरी ना आने टाइम में ना बिंदी ही मेरी कहाँ चली गई पता ही नहीं चला। मतलब मैं घर से निकली, बारिश जैसे होने लगा ना, उसी टाइम मुझे लगता है कि बिंदी मेरे ये माथे से निकल गया था। तो चलिए अब चलते हैं नीचे और देखते हैं ताला को फिर से खोल के। मैंने उसमें ना तेल डाल के और रखा था कि पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी, तो हो सकता है कि फिर बाद में खुल जाए। हस्बैंड अगले अगले बार में थे ना तो उन्होंने खोल दिया था और इस बार मेरे से तो खुलने का नाम ही नहीं ले रहा। पापा भी घर पे नहीं है कि मैं उनको बोलूँ कि खोल दीजिए, मम्मी भी नहीं है तो मैं ही कोशिश कर रही थी खोलने की, लेकिन ना खुल ही नहीं रही थी मेरे से। तो चलिए अब फिर से देखती हूँ कि मतलब खुलता है कि नहीं खुलता, क्या होता है। और अभी मैं आ गई हूँ फिर से नीचे और चलिए एक बार देख लेती हूँ और मैं इसको खुल पाता है कि नहीं। इसको आप लोग देख के ही समझिए कितना पुराना ताला है। मुझे लगता है कि दो तीन साल तो यूज़ मैंने किया और इससे पहले भी ना ये पुराना ही था। और उसके बाद यहाँ पे है तो बारिश का पानी इसके ऊपर मतलब सीधा जाता है, तो इस वजह से इसमें ज़्यादा ही जंग लग गया, लेकिन मेरे से ना फिर ये खुला ही नहीं। और इसके बाद का ना फिर मैं कोई वीडियो शूट कर नहीं पाई थी, तो मैंने सोचा कि चलिए आप लोगों को ना, एक मेरी नई सिस्टर जुड़ी हुई थी जिन्होंने मुझसे पूछा था कि आप अपने वीडियो में और ये शॉर्ट वीडियो में लॉन्ग वीडियो का कैसे लगाते हो, लिंक बताइएगा। तो मैं ना मैं ना भूल ही गई थी, लेकिन मुझे अभी याद है, तो चलिए मैं बता देती हूँ। बहुत ही इजी है, बहुत लोग लगाना जानते हैं लेकिन बहुत लोगों को नहीं पता है। तो सबसे पहले मैं अपना वाई टी स्टूडियो ओपन करती हूँ और आप अच्छे से समझ लीजिएगा, जो लोग भी नहीं जानते होंगे अच्छे से समझ लीजिएगा, आ जाएगा आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ में। तो सबसे पहले यहाँ पे वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेते हैं और देखिए यहाँ पे वाई टी स्टूडियो ओपन कर लिया है मैंने। अब मैं आप लोगों को अपने शॉर्ट वीडियो में जाके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमारा जितना भी शॉर्ट वीडियो है ना यहाँ पे है। तो एक मिनट रुकिए, दिखाती हूँ मैं। ये मेरा शॉर्ट वीडियो जो ऊपर वाला है, तो चलिए मैं इसी को ले लेती हूँ। हालांकि मेरे सारे शॉर्ट में लॉन्ग जुड़े हुए हैं, फिर भी मैं अभी आप लोगों को एक दिखा देती हूँ। तो इसको ओपन कर लेंगे। अब इसके बाद जाएंगे इसका जो एडिट वाला पेंसिल वाला आइकन है ना, इस पे थोड़ा देर सर्च होने में टाइम लग जाता है। तो यहाँ पे देखिए ये एडिट वाला ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन है, पब्लिश करने के लिए ऑडियंस वाला आता है और यहाँ पे देखिए ऑडियंस वाले के बाद एक आता है रिलेटेड शॉर्ट वीडियो। तो यहाँ पे देखिए मैंने दे रखा है, तो अगर आप इस तरह से नहीं दिए हैं तो आप इस पर क्लिक करिए, रिलेटेड शॉर्ट वीडियो है उस पर क्लिक करना है। तो मैं करके दिखाती हूँ।
और यहाँ पे देखिए रिलेटेड शॉर्ट वीडियो पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके जितने भी लॉन्ग वीडियो हैं, शॉर्ट वीडियो, लेकिन लॉन्ग ज़्यादातर आते हैं, तो शॉर्ट लॉन्ग सभी आ जाएंगे। आपको शॉर्ट देना है, लॉन्ग देना है, जो भी देना है, तो आपका सारा वीडियो यहाँ पे आ गया है। अब आप इसमें से चाहे तो अपना नया वीडियो ले लीजिए या पुराना, जो भी आपको लेना है। तो मैं कोई भी एक देखिए जो लेना है उस पर क्लिक कर दूँगी। और अब देखिए यहाँ पे हो गया, आ चुका है ना, देखिए यहाँ पे चेंज हो गया, पहले कोई और था अभी कोई और है। तो बस ये हो चुका है और सेव पे आप क्लिक कर दीजिए तो ये आपका हो गया, शॉर्ट वीडियो में लॉन्ग वीडियो आपका जुड़ गया है। तो बहुत ही इजी तरीका है, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और समझ नहीं आया हो तो फिर भी आप लोग बता सकते हैं। अगर वीडियो में मेरे नए हैं आप लोग तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक करके और मेरे channel पर नए हैं तो subscribe कर लीजिए, छोटा सा कमेंट करके आप लोग ज़रूर से बताइएगा। चलिए आप सभी से मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।